आज हम एक नए पाट को शुरू करेंगे पाट का नाम क्या है साइकल की सवारी क्या है साइकल की सवारी देखिए क्या दिया गए इस पाट में साइकल की सवारी एक वेंगी प्रधान हाश्य रसपूर्ण लेख है यह क्या है जो साइकल की जो सवारी जो पाट है यह है वेंग प्रधान वेंगे करना वेंगे प्रधान और हाश इसमें वह सारा हाश है और रसपूर्ण लेख है जो लेख है इससे हमें बहुती हाश देखने को मिलता है इस पार से में बहुती मनोरंजन मिलता है जो मनोरंजन के साथ-साथ इस पार से में मनोरंजन मिलता ही है उसके साथ-स पाठकों को जो पढ़ते हैं, जो हम पढ़ रहे हमें, और भी नए नए जानकारियां, इनफॉर्मिशन हमें देता है, इस पाठ से हमें मिल जाता है, लेखक सुदर्शन जी ने, जो लेखक है सुदर्शन जी, उन्होंने अत्यंत सरस सरल और चित्राक्मक, बहुती सरल रूप सशैली में इसे लिखा है इस इस लेख को इस पाट को लिखा है ठीक है एक एक वेंगे प्रदान और हाश्य रसपुर्ण लेख है यह पाट भोती मज्यदार है यह हाश्य प्रदान हो जाता है ठीक है क्या है आई सोड़ा सा देखेंगे जब मैं किसी को साइकल की सवारी करते या हार्मोनियम बजाते देखता हूं क्या बलते हैं पर जब मैं किसी को साइकल की सवारी कोई दूसरे वक्ती साइकल की सवारी करते हूए होते है उनको यह जब देखते है या हार्मोनियम बजाते देखता हूं या फिर हार्मोनियम जो वाद है उसको बजाते हूए देखता हूं तब मुझे अपने उपर अपने मर्सी आ जाती है भगवान ने ए दोनों विद्याएं भी खूब बनाई है भगवान ने जो बनाया है साइकल की सवरी करना और हर्मोनियम बजाना ए दोनों विद्याएं भगवान ने बहुती अच्छा बनाया है एक से समय बचता है एक से क्या होता है समय बसता है, साइकल पर चलने से समय बच जाता है दूसरी से समय कटता है जो दूसरा है हार्मोनियम उससे समय कट जाता है मगर तमाशा देखी क्या तमाशा है कि हमारे प्रारब्द में कल्यूग की ये दोनों विद्याएं कल्यूग, आज का जो है युक को यह दोनों विद्धाएं नहीं लिखी गई पता नहीं कब से ए धारणा हमारे मन में बैठ गई है आज कल के से लोग क्या करते है साइकल सेला उझने से हिचकिचाते है और हार्मोनिम बजने से भी क्या हो जते हह हिचकिचा जाते है शेक्ने से इसलिए कि हमारे मंद में बैट गई है कि हम सब कुछ कर सकते हैं हमार मंद में हम सब कुछ कर सकते इस तरह बैट गया है मगर ए दोनों काम नहीं कर सकते लेकिन हमने क्या नहीं कर सकते हैं साइकल और हार्मोनियम बजा नहीं सकते इस तरह आपे दिया जा रहा है आज इतना कपी है कल के वदी में इस पाट को आगे बढ़ाएंगे ठीक है धन्यवाद